Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप अपनी गोल्ड ज्वेलरी को किस तरह से घर पर क्लीन कर सकते हैं। वो चाहे आपकी ओकेजनली पहनने वाली ज्वेलरी हो या फिर जो आप घर पर रेगुलर बेसिस पे पहनते हैं वो ज्वेलरी। दोनों तरह की ज्वेलरी जब पसीने के कांटेक्ट में आती हैं या बहुत टाइम तक वो यूज़ नहीं होती हैं तो वो काली पड़ जाती है। इस तरह से आप देख पा रहे होंगे, ये मेरे रेगुलर पहनने वाले ज्वेलरी हैं जिनको मैं अक्सर पहनती हूँ, तो ये काले हो गए हैं काफ़ी। साथ ही जो हमारी ओकेजनली पहनने वाली ज्वेलरी होती है वो काफ़ी डेलिकेट डिज़ाइन की होती है, उसकी वजह से उसके जो ग्रूव्स होती हैं उनमें गंदगी एक्युमुलेट हो जाती है टाइम के साथ में। चाहे आप उन्हें पहने चाहे लॉकर में ही वो रहें, हल्की हल्की वो काली लगने लगती है, शाइन बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो इसके लिए ज़रूरी है इन्हें टाइम टू टाइम क्लीन करना। अधिकतर हम ज्वेलर के पास ले आकर इन्हें क्लीन करते हैं, बट आज मैं आपके साथ सिंपल सा तरीका शेयर कर रही हूँ जिससे आप बहुत ही कम चीज़ों के साथ में इसे घर पर क्लीन कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहले हम क्लीन करेंगे ये डेलिकेट सी ज्वेलरी। इसके जो ग्रुप्स हैं उनमें गंदगी है, बाकी वैसे ये क्लीन है, कम पहनी जाती है तो। तो इसके लिए हमें ज़रूरत होगी सबसे पहले एक बोल की, उसमें हम डालेंगे गर्म पानी। बहुत तेज़ भी आप नहीं डालें, जस्ट हल्का सा गर्म होना चाहिए। तो मैंने थोड़ा सा ठंडा इसे कर लिया है। उसके बाद एक चम्मच इसमें डालेंगे डिश लिक्विड या फिर कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट, आप शैम्पू का भी यूज़ कर सकती हैं। इसको घोल लिया है। इसके बाद इसमें वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाली है हल्दी। हल्दी ज़्यादा कम डाली जा सकती है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट डिटर्जेंट आप कम ही डालें। उसके बाद सारी ज्वेलरी को इसमें हम इस तरह से डिप कर देंगे। ये देखिए मैंने ये सारी ज्वेलरी डाल दी है। यहाँ पर जो हमारी पहाड़ी नथ होती है इसमें ऊपर मोती का काम होता है जो कि वाइट होते हैं, तो उसको मैंने पूरा डिप अभी नहीं किया है। मैं जस्ट चेक कर रही थी कहीं ऐसा ना हो मोती के ऊपर येलो कलर ना चढ़ जाए, फिर वो उतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो पहले मैंने इसे डिप करके देखा और अभी साइड रख दिया है, बाद में मैं देखूंगी इसको डिप करके, नहीं तो ऐसे ही इसे क्लीन करेंगे। ये जो हमारी बाकी की ज्वेलरी है इसको किसी भी सॉफ्ट ब्रश से आप इस तरह से रब करें तो आप देखेंगे कि बहुत ही इजीली इसमें से गंद निकलनी शुरू हो जाती है। आपके हाथ में ही आपको काला काला दिखने लगेगा, जो कि वैसे आप आंखों से देखें तो विजिबल नहीं रहता है। आप देखेंगे आपकी ज्वेलरी साफ़ ही है, बस काली लग रही है थोड़ी सी उस तरह से। तो यहाँ पर मैं इसको इस तरह से रब करूँगी और ध्यान रखें आप बहुत आराम से करें, जहाँ पर डेलिकेट जॉइंट्स हैं वहाँ पर तेज़ी से नहीं करें। बाकी जहाँ पे आपको लगता है आप ब्रश लगा सकते हैं वहाँ पे आप ब्रश लगाएं। तो मैंने बिल्कुल ये फेस पे मास्क लगाने वाला जो ब्रश होता है इसके ब्रशेस थोड़ा सा सॉफ्ट होते हैं तो वो लिया है। इस तरह से इसको मैं रब कर दूंगी और ये देखिए डिटर्जेंट की हेल्प से इससे बहुत ईजीली ये सारी गंद छूटती जा रही है। तो इस तरह से मैंने इसको कर दिया है। बैक साइड भी आप ज़रूर इसको क्लीन करें ताकि जो ग्रुप्स होती हैं बैक साइड से ज़्यादा होती हैं।
उनमें भी डर्ट काफ़ी एक्यूमुलेट हो जाती है। तो इस तरह से सारी जितनी भी ज्वेलरी पीसेस हैं इनको मैं इस तरह से ब्रश से पहले करूँगी और उसके बाद इसको थोड़ी देर डिप कर दूँगी इस पानी में और फिर करेंगे आगे का प्रोसेस। थोड़ी देर सारी चीज़ों को ऐसे ही मैंने डिप करके छोड़ दिया था, साथ में मैंने नथ भी डाल दी थी। तो इसको भी आप देख सकते हैं, इसमें भी हल्दी का कोई दाग नहीं आया है, तो काफ़ी सेफली ये क्लीन हो गई है। इसको बहुत ज़्यादा रब नहीं किया मैंने क्योंकि इसमें बहुत ही डेलिकेट काम होता है, तो बस इसको जस्ट सर्फ के पानी में ही डिप करके छोड़ दिया तो ये क्लीन हो गई है। ये जो नेकलेस है इसकी जो डोरी है उसमें जरी का काम है वो काफ़ी काली पड़ गई है। कई बार परफ्यूम वगैरह जो हम यूज़ करते हैं उससे भी जरी काली पड़ जाती है, तो इसकी तो डोरी चेंज करेंगे, बाकी ये क्लीन हो गया है। तो इसी तरह सारी चीज़ों को हम साबुन वाले पानी में से निकाल के प्लेन वाटर में डिप करेंगे और इनको हल्का सा रब करेंगे हाथों से और फिर इसको निकाल कर किसी भी सूखे कपड़े पे आप बिछा दें क्योंकि इसमें मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। तो बस इस तरह से हर एक चीज़ को पानी में डिप करते हुए हम इसको यहाँ पर फैला दे रहे हैं सूखे कपड़े के ऊपर। ये जो साबुन का पानी है इसको आप ऐसे ही नहीं फेंकें, इसको एक बार चेक कर लें, चाहे तो छलनी से छान भी सकते हैं। कोई पीस होता है कि इसमें गिर जाए टूट जाए तो वो इसमें आपको मिल जाएगा। अभी मुझे इसे दूसरी ज्वेलरी साफ़ करने के लिए यूज़ करना है तो मैंने साइड रखा है। ये जितनी भी ज्वेलरी है इसको मैंने टॉवल से इस तरह से ड्राई किया है, दोनों तरफ से पलट पलट कर आप ड्राई कर लें। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे विजिबल रिजल्ट, ये जो जाल था इस नेकलेस का वो कितना क्लीन हो गया है। तो इसको मैंने ड्राई करके इस तरह से पेपर के ऊपर इस तरह से फैला दिया है और चेक भी कर लिया है कोई चीज़ की टूटी तो नहीं है या कुछ उलझ तो नहीं गया है, वो चीज़ सारी क्लीन कर ली है। इसके बाद जब आप इसको पैक करें तो किसी भी मसलिन क्लॉथ के अंदर या रुई के अंदर इन ज्वेलरी को रखें तो इनका कलर हमेशा ऐसे ही रहता है, एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आके ऑक्सीडेशन नहीं होता है। डेली वेयर में पहनने वाले मेरे ये इयरिंग हैं, इनके अंदर की तरफ ग्रूव्स बनी हुई हैं तो इनमें काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है। हम इन्हें अक्सर पहन के ही रखते हैं, कम ही उतरते हैं। तो ये देखिए अब काफ़ी गंदगी अंदर की तरफ भी है। बाहर तो जब आप नहाते हैं तो क्लीन हो ही जाता है, बट अंदर की तरफ से इन ग्रूव्स में काफ़ी गंदगी इकट्ठी हो गई थी। ये देखिए बिल्कुल खाली से हो गए हैं, ये क्लीन लग रहे हैं काफ़ी। ऊपर से भी मैंने हल्का सा ब्रश इनके ऊपर लगा दिया है और ये शाइनी हो गए हैं काफ़ी।
इसी तरह से बाकी की जो ज्वेलरी है वो भी मैंने इसी पानी में डाल के इनको क्लीन किया है। यहाँ पर ये मेरी बैंगल्स हैं जो मैं रेगुलर बेसिस पे पहनती हूँ, साथ में जो एक रिंग है मेरी इंगेजमेंट रिंग, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। इसके दोनों तरफ डिज़ाइन है एक्चुअली, आप उसको दो तरफ से पहन सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, जब आप एक तरफ से पहन रहे हो तो अंदर दूसरी तरफ इसमें कई बार जब आटा हम कर रहे होते हैं या कुछ और चीज़ें कर रहे होते हैं तो गंदगी फंस जाती है। वैसे तो मैं इसको क्लीन करती रहती हूँ, बट आज इस तरह से सर्फ के पानी में मैंने इसको भी क्लीन कर दिया है। उसके बाद मैंने प्लेन वाटर में इनको डिप किया इस तरह से, और अब इनको भी मैं कपड़े पर इस तरह से फैला दूंगी और इनको भी ड्राई कर लेंगे। तो देखिए, सिंपल साबुन के पानी से इसको क्लीन करने से इसमें काफ़ी अच्छी रंगत आ गई है। गर्म पानी रहता है तो वो भी गंद को हटाने में मदद करता है। साथ ही टर्मरिक इसलिए हम डालते हैं ताकि जो उसकी येलो कलर है उसमें शाइन बनी रहे, वो डैमेज नहीं हो, बल्कि हल्दी डालने से ये काफ़ी अच्छे कलर में आ जाती है। तो इस तरह से ये अंदर बाहर से अच्छे से मेरे जो इयररिंग्स हैं वो क्लीन हो गए हैं। मंगलसूत्र भी काफ़ी अच्छे से क्लीन हो गया है और जो मेरी रिंग थी वो भी अंदर बाहर से बहुत अच्छे से क्लीन हो गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों पिक्स जो बिफोर एंड आफ्टर की है, तो काफ़ी डिफरेंस है इनमें। जब क्लीन हो जाती है उसके बाद नहीं लगता कि इतनी गंदी थी ये। तो उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.